तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ। मेरा व्लॉग चैनल मैंने स्टार्ट कर दिया है। जो हमारा व्लॉग चैनल है Rohit Hairstylist Vlogs, तो उस चैनल को सब्सक्राइब की बहुत ज्यादा जरूरत है। अभी नया नया ओपन किया है और 15 वीडियोस भी अपलोड हो चुके हैं, तो जल्दी से जाइए उस चैनल को सब्सक्राइब करिए। Rohit Hairstylist Vlogs, सर्च करने की जरूरत नहीं है, आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जाइए और उस लिंक को क्लिक करिए, सीधा आप मेरे चैनल पे चले जाएंगे और उसे फटाक से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियोस देखिए और कमेंट्स करके बताइए वीडियोस आप लोग को कैसा लग रहा है। तो जल्दी जाइए, इस वीडियो को आप लोग रहने दीजिए, बाद में देखना कोई जरूरत नहीं, लेकिन डिस्क्रिप्शन में जाके उस चैनल को फटाक से सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो 1000 सब्सक्राइबर तो आप लोग फटाफट कर ही सकते हो। तो जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को बाद में देखना, मैं फिर से एक बार बोल रहा हूं, तो ठीक है, चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में, Rohit Hairstylist Vlogs.
Extreme short haircut में extreme short feather haircut कैसे करें, तो जी हाँ, इसी चैनल पर आप लोग को सिखाया जाएगा। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। Rohit Haircut Tutorial पर स्वागत है आप लोग का। तो लेंथ देख सकते हो शॉर्ट है, इसे अभी हम और शॉर्ट करेंगे और एक extreme short feather haircut का लुक देंगे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप पहले जल्दी से शैम्पू कर लीजिए अपने हेयर्स को। तो शैम्पू करने के बाद हम लगा रहे हैं एप्रॉन, और एप्रॉन इसलिए लगाएंगे क्योंकि हेयर्स हमारे क्लाइंट के फेस पे या फिर उनके कपड़े पर ना गिरे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हम पहले ईयर टू ईयर सेक्शन निकाल लेते हैं, फ्रंट टू बैक तक, पूरा लास्ट एंड तक। Then उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा hair cut, extreme short feather haircut. तो सेक्शन निकालना मत भूलना, सेक्शन आप लोग का एकदम प्रॉपर होना चाहिए क्योंकि उसी पर आपका पूरा हेयर कट डिपेंड है। अब आते हैं फ्रंट में और मिडल ऑफ द ईयर में से मिडल का जो दोनों एब्रोज है उनके मिडल से एक पतला सा सेक्शन लेंगे और उसे हम क्रिएट करेंगे एक गाइडलाइन के रूप में। तो देखिए हमें गाइडलाइन कितना चाहिए उस हिसाब से हम इसे करेंगे कट। हमने कर दिया गाइडलाइन को क्रिएट। अब इस गाइडलाइन को हम दो पार्ट में करेंगे डिवाइड और फिर फॉलो करते जाएंगे हमारे गाइडलाइन को और हमारा extreme short feather hair cut complete करेंगे। तो चलिए फटाफट आप फिंगर को क्रॉस करिए और नोज़ के पास लाकर उसे कट करिए। देखिए बहुत ही आसान और इजी है, आप लोग देख सकते हो। तो जल्दी से चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरा जो नया चैनल है Rohit Hairstylist Vlogs, जिस पे मैं बहुत सारे व्लॉगिंग के वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, जिसमें मेरे फैमिली से मेरे फ्रेंड्स तक के सारे व्लॉगिंग चैनल में हैं। तो जाइए उस पर भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि वो भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है आप लोग को उस व्लॉग में। तो जाइए जाइए जल्दी जाइए उस चैनल को सब्सक्राइब करिए, Rohit Hairstylist Vlogs. तो चलिए इस Haircut को कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद आप लोग को लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप लोग सर्च भी कर सकते हो Rohit Hairstylist व्लॉग। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जा रहे हैं हम लोग सेक्शन को और हमारा Haircut कंप्लीट होते जा रहा है। तो इसी तरह आप लोग को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन को फॉलो करते हुए कट करना है। एक भी हेयर्स आपके छूटने नहीं चाहिए, वरना आपका Haircut बहुत ही ख़राब हो सकता है। तो देखिए पूरा Haircut कंप्लीट होने के बाद भी मैं पूरा एक बार वापस से हेयर लेने के बाद उसे रीचेक करूंगा और फिंगर को आप लोग को नोज़ के पास लाकर बहुत ही अच्छे से ग्रिपिंग में क्रॉस करते हुए चेक करना है कि कोई हेयर अनइवन रह तो नहीं गए हैं। अगर रह गए हैं तो उसे आप लोग को कट कर देना है। तो देखिए हमने किया इसे कट। तो Extreme Short Haircut का feather Haircut का हमें इसका लुक मिल चुका है। हमने अभी तक कोई स्टाइलिंग नहीं किया है और हमारा वन साइड का Haircut कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह सेम हमें अपोजिट साइड का भी कट करना है। अगर आप लोग को किसी भी हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियो देखना है तो उस वीडियो को आप लोग जाइए मेरे चैनल में, प्लेलिस्ट में आप लोग को मिल जाएगा। वहाँ पर आप लोग को कैराटीन स्मूथनिंग या फिर स्ट्रेटनिंग स्मूथनिंग या फिर रिबॉन्डिंग स्मूथनिंग, जिस टाइप का भी वीडियोस देखना है सारे वीडियोस आप लोग को वहाँ पर अवेलेबल है। या फिर डैंड्रफ से रिलेटेड ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उसके भी वीडियोस मैंने वहाँ पर अपलोड किया है। तो जाइए प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग देख सकते हो। और जो नया चैनल है Rohit Hairstylist व्लॉग, उसे जल्दी जल्दी विजिट करना, उसे विजिट करना मत भूलना। और मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप लोग को पता ही है मेरा Instagram आईडी हेयर स्टाइलिश रोहित, जो कि आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। Instagram पर मैं बहुत ही ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ और बहुत ही फटाक से वहाँ पे रिप्लाई करता हूँ। तो जाइए वहाँ पर भी जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। तो स्टेप बाय स्टेप हम पूरा Haircut कंप्लीट कर चुके हैं। तो Haircut आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना कि कैसा लगा और उसमें किस टाइप्स के और मैं वीडियोस बनाऊं कि मैं आप लोग के लिए ला सकूं, तो मुझे कमेंट्स करके ये भी बताना। तो चलिए step by step uneven hairs जो भी हैं वो चेक कर लेते हैं और उसके बाद में पूरा टोटली कट होने के बाद आप लोग को स्टाइलिंग देना है। लेकिन उसके पहले आप लोग को फ्लिक्स भी कट करना है। तो फ्लिक्स जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारा Haircut प्रेजेंट करता है, तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि स्ट्रिप हमारा जो फ्रंट का फ्लिक्स है वो कट होना चाहिए। तो हमने पहले एक ट्रायंगल सेक्शन ले लिया है फ्लिक्स के लिए और हम क्लाइंट को कभी भी इसे पूछ लेंगे कि कितना लॉन्ग रखना है उन्हें, शॉर्ट है या फिर लॉन्ग, क्योंकि बहुत लोगों को पसंद नहीं है ज़्यादा शॉर्ट फ्लिक्स कट। तो आप लोग हमेशा पूछने के बाद ही उसको कट करिए। तो देखिए हमने एक बार चेक कर लिया और हमारे क्लाइंट को लॉन्ग ही फ्लिक्स चाहिए तो उस हिसाब से हम कट करेंगे। उस हिसाब से कट करके और फिर उसे हम कर देंगे एक अच्छी तरह से सेक्शनिंग और फिर हम करेंगे एक स्टाइलिंग। तो चलिए फटाफट इसे नोचिंग देते हैं, जिससे कि एक उसमें आसानी सा अच्छा सा फिनिशिंग आ जाएगा। तो इसे अब हम करेंगे क्लिपिंग और बाकी के जो हेयर्स है उसे हम करेंगे स्टाइलिंग। तो स्टाइलिंग करने के लिए हम कर रहे हैं इनमें ब्लो ड्राई। तो इनका जो हमने ब्लो ड्राई किया है वो थोड़ा सा फास्ट में किया है ताकि ज़्यादा वीडियो बड़े ना हो जाए। तो I hope कि आप लोग को ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और ये हेयर कट पसंद आया होगा तो कमेंट ज़रूर करना। और जो सेकंड चैनल है Rohit Hairstylist व्लॉग, उस पर जाकर मुझे फॉलो ज़रूर करिए, उसे विजिट करिए और फटाफट उसे सब्सक्राइब करिए। तो चलिए हेयर कट हुआ हमारा कंप्लीट। तो हेयर कट इसी तरह मैं आप लोग के लिए हमेशा लेकर आते रहूँगा और आप लोग भी मुझे कमेंट्स करके बताते रहना ध्यान से कि आप लोग को ये वीडियोस कैसा लग रहा है और आप भी इसे सीखते जाइए नए नए हेयर कट्स के वीडियो।